आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, तो यहाँ क्वेश्चन गिवन है हमें ऐल्कोहॉलों के अन्तरअणुक निर्जलीकरण से प्राप्त होते हैं। चार ऑप्शन हमें यहाँ पे दे रखे हैं। पहला ऑप्शन है एल्कीन, सेकंड ऑप्शन है कीटोन, थर्ड ऑप्शन है एल्काइन और फोर्थ ऑप्शन हमें क्या दे रखा है यहाँ पे, ईथर। ठीक है, हमें बताना है कि जब भी हम अन्तरअणुक निर्जलीकरण करते हैं ऐल्कोहॉल का तो हमें क्या प्राप्त होता है। तो ऐल्कोहॉल क्या होते हैं, कोई भी एल्किल समूह जिसमें OH समूह अगर जुड़ा हुआ है तो वो क्या कहलाते हैं, ऐल्कोहॉल। ठीक है, तो हम यहाँ पे एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। हमें ईथर प्राप्त करना है ना, तो ROH, ठीक है, इसके दो अणु आपस में अभिक्रिया करेंगे तो यहाँ हम लिख लेते हैं ROH। ठीक है, ये दोनों जब आपस में अभिक्रिया करेंगे और अभिक्रिया किसकी उपस्थिति में होगी, सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल यानी कंसंट्रेटेड H2SO4 हम यहाँ पे लेंगे। तापमान कितना होगा, 413 केल्विन। ठीक है, तो हमें क्या प्राप्त होगा, यहाँ पे क्या होगा कि H2O बाहर निकलेगा, यहाँ से एक ये O, OH और ये H, ये क्या बाहर निकाल देंगे, जल बाहर निकाल देंगे और जो भी हमारे पास बचा हुआ है उसे हम वैसे का वैसे जोड़ के लिख देंगे, इसे और इसे। ठीक है, R O R। तो ये हमें एक मुख्य उत्पाद के रूप में प्राप्त हुआ है। यहाँ पे ऑक्सी समूह जुड़ा हुआ है और उसके साथ दो एल्किल समूह जुड़े हुए हैं समान प्रकार के, तो इसे हम क्या भी बोलते हैं, ईथर भी बोलते हैं। ठीक है, या फिर अगर हम इसका एक और नाम देखें तो वो हो जाएगा एल्कॉक्सी एल्केन। क्या बोलेंगे हम इसे, एल्कॉक्सी एल्केन, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन बीच में जुड़ा हुआ है ना, ये हमारा ऑक्सी समूह है आईयूपीएसी नाम के आधार पे, तो इसलिए हम इसे क्या बोलेंगे, एल्कॉक्सी एल्केन। ठीक है, तो आंसर में हमसे क्या पूछा है कि ऐल्कोहॉलों के अन्तरअणुक निर्जलीकरण से हमें क्या प्राप्त होता है, तो हमें यहाँ पे क्या प्राप्त हुआ है, ईथर। ठीक है, अगर हम किसी एक ऐल्कोहॉल का एग्जाम्पल यहाँ पे ले लें, मान लिया हमने लिया एथेनॉल। ठीक है, तो यहाँ पे जब एथेनॉल के दो अणु साथ में अभिक्रिया करेंगे तो हम देखते हैं हमें क्या प्राप्त होता है, C H three C H two O H plus O H C H two C H three. ठीक है, और अभिक्रिया किसकी उपस्थिति में होगी, सांद्र H2SO4 की उपस्थिति में होगी 413 केल्विन पे। ठीक है, तो क्या होगा कि यहाँ से OH ये और यहाँ से ये एक H ये बाहर निकल करके जल का एक अणु हमें प्रदान करेंगे और जितना भी हमारे पास ये और ये बच गया है, इसको हम वैसे का वैसे लिख लेंगे। हमें क्या प्राप्त होगा? C H three C H two O C H two C H three ठीक है, ये क्या है? एक प्रकार का ईथर है। इसका नाम क्या है? Di ethyl ether di ethyl ether ठीक है तो इस प्रकार हम बोल सकते हैं कि ऐल्कोहॉल के अंतराणुक निर्जलीकरण से हमें प्राप्त होता है ईथर। फोर्थ ऑप्शन हमारा सही आंसर है। So thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।